और इस वक्त हमारे साथ बीजेपी के सीनियर लीडर, पूर्व केंद्रीय मंत्री Ravi Shankar Prasad जी जुड़ रहे हैं। रविशंकर जी, आपका बहुत स्वागत है IndiaTV पर। अभी आपसे बात कर, शुरुआत करने से पहले तस्वीरें हम दिखा रहे थे, जबरदस्ती जो है प्रियंका गांधी जमीन पर बैठ गई, उठने के लिए तैयार नहीं है और पुलिस को जबरन उनको गाड़ी में डाला गया। हो सकता है इसको भी विषय बनाएगी congress पार्टी। लेकिन congress पार्टी की तरफ से जो आज बातें कही गई, खासतौर पर Rahul Gandhi ने जो बातें कही, मुझे नहीं लगता किसी भी विपक्षी नेता ने आज तक ऐसी ऐसी बात कही है कि लोकतंत्र खत्म हो गया भारत में, डेमोक्रेसी इज डेड, केवल यादों में रह गया है लोकतंत्र।
देखिए, बहुत शर्म की बात है। आज मैंने सुबह उनके जवाब में कहा था, congress पार्टी के अंदर लोकतंत्र है क्या? congress पार्टी के सांगठनिक चुनाव होते हैं क्या? Rahul Gandhi, प्रियंका जी और उनकी माता जी सोनिया जी के अलावे congress में कोई नेता है क्या? तो यही तो है, पार्टी जेब में, परिवार के अंदर, नेता परिवार के अंदर, और नेशनल हेराल्ड में पार्टी की संपत्ति भी अपनी जेब में। तो इस सवाल ये कोई महंगाई बेरोजगारी का नहीं है सौरभ जी, ये एक बहाना है ईडी को डराना, धमकाना और अपने को बचाना है, यही सब हो रहा है।
नहीं, लेकिन आज Rahul Gandhi
Rahul Gandhi ने कहा लोकतंत्र खत्म हो गया है, उनको मैं याद दिलाऊं इमरजेंसी में?
बोले बोले सर।
अच्छा, अब, अच्छा बोलिए, आप बोलिए, पूछिए, पूछिए आप।
नहीं नहीं बोले सर, अपनी बात पूरी करें सर।
मैं ये कह रहा था कि लोकतंत्र की हत्या की बात Rahul Gandhi कहते हैं, इमरजेंसी में क्या हुआ था? संपादकों को जेल में बंद किया गया था, याद है कि नहीं? रजत शर्मा जी भी जेल में बंद थे, बाकी नेता उस समय के स्टूडेंट एक्टिविस्ट जेपी के साथ काम करने वाले जेल में बंद थे। आप बताइए, कुलदीप नैयर जेल में बंद थे, और सारे विपक्ष की सरकारों को डिसमिस किया था कि नहीं किया था? तो सैकड़ों सरकारों को डिसमिस करने वाले, जजों को सुपरसीड करने वाले, Indira is India, Indira is India का नारा लगाने वाले आज हमें लोकतंत्र सिखा रहे हैं, ये मुझे बताइए। इसलिए फिर सवाल मैं पूछता हूं कि ये भ्रष्टाचार से अपने को बचाने के लिए ये सारा कुछ नाटक किया जा रहा है और कुछ नहीं है।
नहीं, आज तो उन्होंने खुलकर ये कम से कम गांधी परिवार का नाम लिया। उन्होंने कहा गांधी परिवार को टारगेट इसलिए किया जा रहा है, मुझे इसीलिए निशाने पर लिया जा रहा है क्योंकि हम एक विचारधारा की लड़ाई लड़ रहे हैं आरएसएस बीजेपी के खिलाफ और हम बोलते हैं इनके खिलाफ, इसीलिए आज तो हिटलर का भी जिक्र हो गया, उस पर अभी आपसे आगे बात करूंगा, इसीलिए यह पसंद नहीं और मुझ पर ही का एक्शन है।
अच्छा, मुझे ये बताइए, अगर देश की जनता उनको वोट नहीं देती तो चुनाव आयोग गड़बड़ है। अगर अपने भ्रष्टाचार के लिए जुडिशरी उनको बेल नहीं देती तो इंस्टीट्यूशन कॉम्प्रोमाइज्ड है। लोकतंत्र जो congress के समय भ्रष्टाचार तंत्र हो गया था, जिस पर अब रोकथाम हो रही है, परेशानी उससे है। आप मुझे ये बताइए कि आज निर्णयों में कट नहीं चलता, सत्ता के गलियारों से दलालों कर ये एंट्री बैन हो गई है, इसलिए परेशानी है उनको। और आज तो Rahul Gandhi ने स्वयं कह दिया कि ये सारा ढांचा मुझे दे दो, मैं चुनाव जीत के दिखा दूंगा। तो किसके अंदर गैर लोकतांत्रिक जीन्स है ये तो उन्होंने खुद बता दिया ना। हाँ।
नहीं, जैसे मैं अभी कह रहा था, उन्होंने कहा कि चुनाव तो हिटलर भी जीतता था। जैसे मोदी जब ये सवाल उठता है कि चुनावों में जनता उनको बार बार आईना दिखाती है, तो उन्होंने कहा कि जिसका आप जिक्र कर रहे हैं कि आज सारे संस्थानों पर, सारी इंस्टीट्यूशंस पर आरएसएस का कब्जा है, बीजेपी का कब्जा है, इसीलिए उनके पास लड़ाई लड़ने के लिए एक लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं है, इसीलिए वो कह रहे हैं कि मुझे दे दो संस्थाएं, मैं चुनाव जीत के दिखा दूंगा।
<laughs> भाई मुझे ये बताइए कि क्या मैं देश की जनता को हम कहें कि आप इनको वोट दे दीजिए? देश की जनता congress को नहीं पसंद करती, उनकी नीतियों को नहीं पसंद करती, congress के भ्रष्टाचार से उबी हुई है। <clears throat> ये बताइए, चौदह में हारे, उन्नीस में और कस के हार गए, उत्तर प्रदेश में हार गए, बिहार में हार गए, बाकी कई प्रदेशों में हार गए, तो उसके लिए हम कहां से जिम्मेवार हैं? Rahul Gandhi और congress पार्टी का परिवार यह नहीं समझता कि देश में आज लोकतांत्रिक जागृति हो चुकी है। देश का आम आदमी नरेंद्र मोदी में अपनी छाया देखता है कि कैसे एक गरीब परिवार से पैदा हुआ व्यक्ति काम करता है, देश का विकास होता है। Digital India, direct benefit transfer, लाखों करोड़ रुपए उनके सीधे बैंक अकाउंट में पहुंचते हैं कि नहीं पहुंचते हैं। और आप संस्थानों की बात करते हैं, सौरभ जी हमें एक चीज बताइए, पूरे वैक्सीन को लेकर कितनी खिल्ली उड़ाई इन्होंने। भारत के वैज्ञानिकों ने वैक्सीन को बनाया, इसका उन्होंने मजाक उड़ाया। प्रधानमंत्री ने अपील किया हम लोग सब लोग वैक्सीन लगवाएं, फोटो को पोस्ट करें ताकि जनता के मन में कोई दुविधा ना हो। एक कांग्रेसी नेता ने पोस्ट किया क्या? Rahul Gandhi ने किया क्या? यही तो सवाल है कि संस्थाओं का सम्मान कौन करता है। लेकिन जैसे उन्होंने आज जुडिशरी के बारे में कहा है, ऑल इंस्टीट्यूशन, इससे बड़े शर्म की बात हो नहीं सकती। भारत का लोकतंत्र दुनिया में जीवंत है, भारत की जुडिशरी आजाद है, सारी कार्रवाई देश हित में करती है, लेकिन Rahul Gandhi के इन सारी संस्थाओं का पैमाना है, मेरी बात सुनो तो संस्था ठीक है, मेरी बात नहीं सुनोगी तो संस्था कब्जे में है।
यही सवाल है। और जहां तक आरएसएस का सवाल है सौरभ जी, मैं एक बात अवश्य कहना चाहूंगा, राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ एक राष्ट्रवादी संगठन है। और Rahul Gandhi, आपको विनम्रता से कहूंगा कि आपके परदादा जी नेहरू जी संघ की बहुत खिलाफत करते थे। ये बात दीगर है कि बासठ की लड़ाई में उनकी उन्होंने मदद भी ली थी। इंदिरा गांधी की तो पूरी पॉलिटिक्स ही संघ की खिलाफत में थी। राजीव गांधी भी टिप्पणी करते थे। संघ बढ़ता गया, Rahul Gandhi आपकी पार्टी सिमटती गई, क्योंकि संघ, राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ राष्ट्रभक्त संगठन है, देश की परंपरा के अनुसार देश को प्रेरित करता है, इसका दायरा बढ़ते जाता है। अब आपको परेशानी है तो आप अपना करते रहिए, और जितने वामपंथी संघ के विरोधी थे वो भी सिमटते गए। तो अब ये सच्चाई वो नहीं समझेंगे तो मुझे क्या कहना है।
जी। अच्छा, आपने आज ये भी कहा कि महंगाई बेरोजगारी बहाना है, दरअसल ईडी को धमकाना, ईडी को डराना है। Rahul Gandhi प्रेस कॉन्फ्रेंस में आज ये कह रहे थे कि मुझे अच्छा लगता है कि आइए मेरे खिलाफ, मेरे खिलाफ कार्रवाई कीजिए, मुझे, मुझे जवाब देना आता है। वो तो यहां तक कहने लगे कि ईडी ने मुझसे क्या पूछताछ की, जरा ईडी के अफसरों से पूछ लीजिए उस कमरे में क्या हुआ था।
ऐसा है, मैंने एक सवाल पूछा था कि Rahul Gandhi ने कहा कि मैं हमेशा सच बोलता हूं, तो भैया ये बता दो कि आपको बेल, आप बेल पर क्यों हैं? देखो सौरभ बाबू, Rahul Gandhi और उनकी माताजी दोनों एक्यूज्ड हैं। ये कंप्लेन मोदी सरकार चौदह में आने के पहले फाइल हुआ था। दोनों के खिलाफ कोर्ट ने 420 धोखाधड़ी और 120 बी षड्यंत्र का भी आरोप तय किया है। और ये क्या है? सिर्फ सीधी बात कहूं, क्या पांच लाख रुपए लगाकर आप पांच हजार करोड़ की संपत्ति के मालिक बन सकते हैं? यही तो कहानी है कि पूरे एसोसिएटेड जर्नल के सारे प्रेस, सारी बिल्डिंग दिल्ली, पटना, मुंबई, लखनऊ और अब मोहाली में आपने ले लिया पांच हजार करोड़ की प्रॉपर्टी, और नब्बे करोड़ के लोन लेने के नाम पर लिया, उस लोन को congress से माफ करा दिया। और जो मीडिया में रिपोर्ट आ रही है कि पचास लाख रुपए जो दिया वो भी हवाला के माध्यम से आए, तो इससे बड़ा व्यापार क्या होगा? यंग इंडिया में छत्तीस परसेंट शेयर है इंदिरा जी, सोनिया जी का, छत्तीस Rahul Gandhi का, और बाकी दोनों तो अब नहीं रहे, मोतीलाल जी और श्रीमान ऑस्कर फर्नांडिस। तो यही तो सवाल है। तो इस सवाल का आप जवाब देंगे कि नहीं देंगे? आप हाई कोर्ट में गए हार गए, सुप्रीम कोर्ट में हार गए, क्वैश नहीं हुआ, इनकम टैक्स की पूरी लड़ाई में आप हार गए। तो जब आप कोर्ट की लड़ाई में हार गए तो आप सड़क पर आए हैं ईडी को धमकाने के लिए और डराने के लिए। ये उचित है क्या?
नहीं, उनका कहना यह है कि आ, ये ये कहना कि हम हजारों करोड़ की संपत्ति हड़पने के लिए हमने यंग इंडिया बनाया, वो कहते हैं कि ये जो कंपनी है ये किसी भी सूरत में एजेएल की संपत्तियों का या एजेएल के पैसे का या जो भी कुछ उसके पास है इस्तेमाल कर ही नहीं सकती है। फिर वो कुछ हवाला देते हैं कि ये सेक्शन 25 की कंपनी है और इसमें Rahul Gandhi, सोनिया गांधी समेत किसी व्यक्ति को कोई लाभ पहुंचाया ही नहीं जा सकता।
<laughs> अब मैं क्या हंसूं? Rahul Gandhi एक बात का जवाब क्यों नहीं देते कि यंग इंडिया एसोसिएटेड जर्नल जो कि वर्षों से आजादी के आंदोलन से national Herald group of companies का मेन शेयर होल्डर था, उसके 99% शेयर आपके पास हैं कि नहीं? फिर मैं कहता हूं 99% शेयर आपके पास है कि नहीं? और ये शेयर आपको क्यों दिए गए यंग इंडिया को 2010 में? इसलिए दिए गए कि आप 90 करोड़ के उनके लोन की आप चिंता करेंगे। उन्होंने क्या किया, उस पूरे लोन को माफ करवा दिया। तो पहले 99% शेयर से जब आप नेशनल हेराल्ड के मालिक बनते हैं सौरभ बाबू, तो उस कंपनी के सारे संपत्ति के भी तो मालिक बनते हैं ना, कि नहीं बनते हैं? मुझे ये बताइए। 100% शेयर में 76% आपका, आपकी माताजी का है, तो ओनर कौन हुए भाई? तो किसको समझा रहे हैं आप?
अच्छा रविशंकर जी, जैसे आपने पहले कहा कि ये सब बहाना आपको लगता है जो भी protest कर रही है congress पार्टी, प्रियंका गांधी ने जिस तरीके से आज बड़े नाटकीय अंदाज में वो बैठ गई, उनको जबरदस्ती उठाना पड़ा, आ, ये सब वो Rahul Gandhi कह रहे थे भाई हम तो महंगाई पर बात करना चाहते हैं, बेरोजगारी पर बात करना चाहते हैं, हमें उस, उस पर प्रदर्शन करने से क्यों रोक रही है बीजेपी सरकार?
किसने आपको रोका है? लेकिन वो सही कारण है क्या? दो दिन पहले संसद में बहस हुई कि नहीं, और झूठ बोला Rahul Gandhi ने। संसद में congress के नेताओं ने पूरे आरोप के तीरों के बौछार किए। आप जाइए पूरे संसद टीवी पर देखिए, सब कुछ हुआ। आपने कहा हमें बोलने नहीं दिया जाता है। Rahul Gandhi जवाब सुनते नहीं है। जवाब में बताया गया कि पूरे दुनिया में जो कोविड के कारण तनाव हुआ उसमें भारत की स्थिति सबसे बेस्ट है। 200 करोड़ टीके लगवाए, भारत की अर्थव्यवस्था सबसे अच्छी है, पूंजी निवेश सबसे अधिक हुआ है। और आपके जहां तक सवाल है दुनिया की रेटिंग एजेंसी वो कहते हैं कि इंडियन की इकोनॉमी बहुत ही स्ट्रांग है बड़े-बड़े देशों की आर्थिक स्थिति के मुकाबले। तो ये सारी आपके सामने है, तो आप सुनेंगे नहीं। अब देखिए आज उन्होंने क्या कहा, स्टार्टअप से क्या होता है। आज मैं आपके चैनल पर कहना चाहता हूं, आप देश को कितना इंसल्ट करेंगे। आप हमें आलोचना करिए, मोदी जी की करिए, भाजपा की करिए, नहीं आप तो देश के लोकतंत्र पर हमला करते हैं, भारत के आईन पर हमला करते हैं, जुडिशरी, इलेक्शन कमीशन, सारी संस्थाओं पर हमला करते हैं, सिर्फ इसीलिए कि आपके भ्रष्टाचार पर आपका बचाव नहीं हो रहा है और नहीं होगा Rahul Gandhi. अब वो जमाना गया कि परिवार के भ्रष्टाचार पर लीपा पोती होती थी, ये मैं कहना चाहता हूं। अब क्या कहा इन्होंने, स्टार्टअप क्या है? अरे भैया, Rahul Gandhi कितना लिखते पढ़ते हैं, इस पर तो सौरभ बाबू कभी आपसे चर्चा करेंगे, लेकिन उनके जो मित्र हैं, सलाहकार हैं, कभी बताते हैं कि स्टार्टअप में भारत दुनिया में एक बहुत बड़ी हस्ती बन गया है। सौ स्टार्टअप यूनिकॉर्न हो गए हैं। यूनिकॉर्न का मतलब वन बिलियन रेवेन्यू, सात हजार करोड़। ये नौकरी दे रहे हैं, दुनिया में अपना झंडा फहरा रहे हैं। सब यंग बच्चे हैं, पच्चीस साल के, तीस साल के, दुनिया में भी सप्लाई चेन में लगे हुए हैं। आज भारतीय आईटी प्रोफेशनल्स दुनिया की क्या गूगल से लेके आईबीएम से लेके हर जगह देखिए तो भारतीय बैठे हुए हैं। आज भारतीय आईटी का digital India, fintech movement, digital payment, दो मोबाइल फैक्ट्री है, दो सौ सत्तर मोबाइल फैक्ट्री भारत में हो गई, तो दुनिया की सारी बड़ी कंपनियां भारत में आ गई हैं। तो आप कुछ समझते नहीं हैं, जानने की कोशिश नहीं करते हैं, और स्टार्टअप पूरे आंदोलन पर आपने कहा यह बेकार है, ये ठीक है क्या? ये ठीक नहीं है। इसलिए फिर कहता हूं, आलोचना करिए, लेकिन Rahul Gandhi जी आज आप भारत की आलोचना, भारत के मनोबल को कमजोर करने की कोशिश करते हैं और भारत की संस्थाओं को आप आलोचना करते हैं सिर्फ इसलिए कि आपके भ्रष्टाचार की कार्रवाई को उजागर न किया जाए, तो यह नहीं होने वाला।
रविशंकर जी, महंगाई पर और अर्थव्यवस्था पर Rahul Gandhi ने क्या जवाब दिया मैं आपको बताऊंगा, लेकिन उससे पहले चूंकि आपने कहा कि अब वो जमाना गया कि किसी एक विशेष परिवार को कोई खास प्रिविलेज हासिल हो और उनको कोई खास प्रोटेक्शन हासिल हो, तो लोगों के मन में आज ये सवाल है कि क्या सोनिया गांधी, Rahul Gandhi जेल जाएंगे? क्या मोदी सरकार उनको जेल में डालना चाहती है?
मोदी सरकार का इससे कोई मतलब नहीं है। ये संस्थाएं काम कर रही हैं। और फिर कहूंगा, ये जो पूरा केस हुआ है, ये केस मोदी जी के चौदह में आने से पहले का कंप्लेंट फाइल है और कोर्ट के निर्देश पर ये बिल लेने गए, नहीं मिला, इनकम टैक्स को से राहत नहीं मिली, तो कानून को अपना काम करने में क्या दिक्कत है भाई? उससे आपको क्यों परेशानी हो रही है? फिर कह रहा हूं, पांच लाख रुपए का निवेश करके पांच हजार करोड़ की संपत्ति के आप माताजी और पुत्र अगर मालिक बन जाएं तो इससे बढ़िया व्यापार क्या होगा सौरभ बाबू? ये समस्या है।
रविशंकर जी, बहुत शुक्रिया आपके समय के लिए, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। Rahul Gandhi बहरहाल आज उन्होंने जो बातें कही हैं वो देश के सामने उन्होंने रखी, उसका जवाब आपने दिया IndiaTV पर आकर खास तौर पर। बहुत शुक्रिया आपका।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें IndiaTV news.